Hi honey bees, welcome to coffee bees. तो बात करेंगे भालू अपी के ब्लॉग के बारे में। देखो, मेरा अंदाज़ा हमेशा सही रहता है। मैं जनाब को, मैं हमेशा कहती हूँ कि जनाब जो है ना वो एक्सट्रीमिस्ट नहीं है, ये गुटका है। आपको प्रूफ मिल गया ना भालू अपी के ब्लॉग में कि कौन एक्सट्रीमिस्ट है। मैंने कल ही आपको बता दिया था जब मैं वो वाला पॉडकास्ट बना रही थी ना, बीच में मुझे नोटिफिकेशन आया तो मुझे दिख रहा था जनाब ने तिलक लगाया हुआ और भालू ने जानबूझ के भाई को गालियाँ पड़वाने के लिए, सोचो अभी भी उसको गालियाँ दे रहे जनाब को और नान को कि कैसे लोग हैं, मतलब काफिर है, ऐसे वैसे लोग हैं, तिलक लगा दिया वगैरह वगैरह, इनको तो ये सज़ा मिलेगी, उनको तो वो सज़ा मिलेगी। भाई तिलक लगाने में क्या हर्ज है, मुझे समझ नहीं आता है। और ये वही लोग हैं जो कि मक्खी मैडम जो है वो जब ईद मनाती है, जब you know Urdu word बोलती है ना, तब माशाल्लाह आपने तो कितने अच्छे से सब एडॉप्ट कर लिया है, तब नहीं कुछ भी होता, तब उसने जो है वो उसकी तारीफ़ की जाती है। लेकिन बारातियों को जो तिलक लगाया जाता है तो तिलक लगा दिया क्या लड़की वालों ने, तो इनको तकलीफ़ हो गई। वो भी हमेशा थोड़ी लगाएंगे भाई, थोड़ी देर के लिए लगा लिया तो तकलीफ़ हो गई। वैसे तो जनाब शो में भी तिलक लगाते तब तो इन लोगों को जो है वो चल जाता है कि एक्टिंग है, लेकिन वहाँ पे लगाया तो तकलीफ़ हो रही है। और ये भालू इतनी नालायक है, किसी की सगी नहीं है, अपने भाई को भी गालियाँ पड़वा रही थी जानबूझ के, और उसने जानबूझ के वो थंबनेल लगाया था जहाँ पे जनाब इसके ब्लॉग में मुश्किल से मुश्किल कितने टाइम तक दिखे थे। जितना मैंने देखा, एक बार वो स्टेज पे दिखे थे, एक बार जब वो खाना खाने आए तब पूछ रहे थे, खाली चार सेकंड के लिए, चार सेकंड के लिए जनाब दिखे थे। उसने जानबूझ के दिखा दिया था जहाँ पे जनाब को तिलक लगा हुआ है और नान को कि गालियाँ दो भाई को, देखो मेरा पति नहीं लगाता है। और गुटके ने नहीं लगाया था भाई, गुटका है कट्टर आदमी। मैं हमेशा से कहती हूँ ये जनाब नहीं है टॉक्सिक जितने, उतना ये गुटका है। जनाब जितने प्रॉब्लमेटिक नहीं है, सब जनाब के पीछे पड़ते रहे, ऐसा वैसा नहीं भाई, वो एक्सट्रीमिस्ट नहीं है। ये मक्खी मैडम और गुटका सबसे ज़्यादा रिग्रेसिव और ये जो होते हैं ना पिछड़ी सोच वाले, मक्खी मैडम तो देखो किसी धर्म की सगी नहीं है। मक्खी मैडम का ये है कि भाई इस तरह से <laughs> लोग आ गए थे शुरू शुरू में ज़्यादा, तो उसी को हम कैटर करते हैं। और गुटका किंग का तो जिससे मेरी बात होती थी ना, उसकी बहन वगैरह को यही इशू था कि ये अपना सर नहीं ढकती है, ये नाचने गाने वाले ख़ानदान से है, इस वजह से मान नहीं रही थी, और वो जो है बाहर जाती है तब वो सब पहनती है वगैरह, तो जिस वजह से गुटका किंग जो है वो रिग्रेसिव था। और उसी ने बोला था कि तुम जो है दुपट्टा ओढ़ोगी, मुझे अच्छी लगती हो जब दुपट्टा ओढ़ती हो। तो हर किसी के बिलीफ है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक्सट्रीमिस्ट पना देख रहे हो, है ना। दिवाली मनानी है ना, पूजा नहीं करनी, तिलक लगाने में क्या ही हो गया। अच्छा लिपस्टिक लगाते हैं वो भी तो रेड कलर का होता है, है ना। रेड कलर का तो लिपस्टिक होंठ पे लगा सकते हो, टिंट लगा सकते हो पिंक कलर का, वो फिर आई शेडो जो है कलरफुल लगा सकते हो। तो अगर कुमकुम लगाने में क्या हर्ज है अगर लगा रहा है इंसान तो। और कमेंट सेक्शन में सब कोई गुटका किंग को अप्रिशिएट कर रहा है कि गुटका जो है दाद देंगे हम गुटका की कि गुटका ने ये सब नहीं करा वगैरह वगैरह। जनाब और नान जो है वो तो नाम भर के मुसलमान है, ये है वो है। कितनी तकलीफ हो गई देखो थोड़ी देर के लिए लगाया तो। तब तुम लिपस्टिक मत लगाया करो, शो देखना भी जो है वो नहीं अलाउड रहता, क्यों ये सब करते हो? मतलब ज्ञान देना बड़ा इजी रहता है इनके लिए। सेम ये हरकत जो है वो वो जो बेगम साहिबा बन गई है अभी।
आजकल की बच्चियों को क्या हो गया तौबा, ऐसे ऐसे कपड़े पहनती है। मुझे तो जो है उनके पतियों पे तरस आ रहा है। भाई तरस खा कौन रहा है? इसकी आधी ज़िंदगी मतलब पैंतीस साल की जब तक हुई तब तक टीवी इंडस्ट्री में जो है कैसे कैसे रोल्स किए हैं, बी ग्रेड मूवी की है। ये औरत जो है अब महान बन रही है, दूसरी औरतों को जज करती है। और फिर ने तो खूब इसको मुंह तोड़ जवाब दिया कि तू अपना संभाल भाई, मुझे मत सिखा, तू अपना कर, मैं अपना कर रही हूँ, मुझे पता है मुझे क्या करना है। हाँ, किसकी बात कर रही हूँ मैं? वही जो ब्रेकअप के बाद जो है एक स्टेबल पार्टनर ढूंढ रही थी अपनी ज़िंदगी में, जो कि फाइनेंशियली सपोर्ट करे, क्योंकि करियर में करने के लिए कुछ था नहीं, वही सी ग्रेड मूवीज़ थी और शो में या तो कहीं पे कोई ले नहीं रहा था, तब करे तो करे क्या, फिर मिल गया है ना। धर्म का सहारा लेकर ये करना, फिर दूसरों को जज करना बहुत ईजी होता है। देखो अचानक से जिसका जिसके मन में ये सब जागता है ना, वही एक्सट्रीमिस्ट बन जाते हैं। जो शुरू से जो शुरू से फॉलो करते आ, आ रहे होते हैं ना, मेरे कितने सब्सक्राइबर्स जो कि शुरू से ये सब फॉलो करते आ रहे दिल से, वो इतना नहीं दिखावा करते, वो एक दूसरों को नहीं जज करते। उनको पता है कि भाई हम अपना देख ले, वो अपना देख लेंगे। लेकिन ये जो ऐसे लोग होते हैं भालू जैसे सना खान और उसकी जो वो जो है छपरी, वो क्या नाम है उसका, दो पति पत्नी छपरी जैसे है, कहाँ पर रहते हैं वो, हाँ वो दोनों जो जिसने अबाया की ब्रांड खोली है, और ये सना जी ने भी अबाया की ब्रांड खोली है, पता है, रैंप वॉक करती है बेटियां वहाँ पे वो <laughs> अबाया पहन पहन कर। तो ये सब चलेगा क्योंकि ना सना जी के जो है पॉकेट में पैसा आता है अबाया सेल कर कर। और पता है मज़े की बात क्या है, उसको पता है कि जो जो जानता है सब कुछ वो कमेंट सेक्शन में लताड़ लगाएगा, तो ना कमेंट सेक्शन जो पोस्ट रहते हैं ना उसका कमेंट एकदम लिमिटेड कर देती है ताकि कोई जो है कमेंट्स ना कर पाए, है ना। ये सब जो बिजनेस में है ये सब चल जाएगा, लेकिन बाकियों को जज करना है बाहरी हिपोक्रेट, और कुछ कर नहीं पाई करियर में, कुछ करने को था नहीं इस वजह से। और भालू अपी का भी ये जो मैं हिजाब स्टोरी, मेरा ये मेरा वो, खूब ट्राई मार ली, इंडस्ट्री में काम नहीं मिला, ना लुक्स था, ना एक्टिंग थी, ना कुछ था, ना कॉन्फिडेंट था, कुछ नहीं था। आठ हज़ार की नौकरी करी, पाँच हज़ार तो ट्रैवलिंग में जाता था इसका, घबराहट कब क्वीन का, वो भी वो टेलर वाले की थी कुछ, ठीक है, डिज़ाइनर को असिस्ट करती थी। और वो जो नाम आया था बीच में वो बिल्कुल सही है, जिसके साथ नाम जोड़ा गया था ना बीच में, याद होगा आपको, सही है, ऐसे ही नहीं है, <laughs> बिना के कहीं धुआं नहीं उठता है। तो वो डिज़ाइनर को असिस्ट करती थी भालू अपी, आता जाता कुछ नहीं था, फिर भी आठ हज़ार मिलता था। उसके बाद फिर जो है समझ आ गया कि भाई अब करने को कुछ है नहीं। बड़ी तकलीफ होती थी जब भाभी जो है अपना यूज़ सामान देती थी, क्यों भाई दे, क्यों नया नया खरीद के देख, तो भोपाल से यहाँ पे लाई थोड़ी ना, ज़िंदगी भर इतने बड़े बड़ी औरतों को काम करके खुद का पेट भरना रहता है, यहाँ पे ले आई तो क्यों भाई करे। तो बड़ा तकलीफ होती थी माँ बेटियों को जब भाभी यूज़ सामान देती थी तब, है ना, कि भाभी ने ये दे दिया, बड़ी तकलीफ होती थी। और अम्मी ने इसलिए बोला था चलो तो अपना कुछ कर लेना ज़िंदगी में बेटा। हम्म, <laughs> कितनी एहसान फरामोश है माँ बेटी, देखो। तो मैं ये कह रही थी कि जनाब जो है वो एक्सट्रीमिस्ट आदमी नहीं है। हाँ वो मक्खी मैडम ने सब <laughs> सिखाया बढ़ाया था, वो फिर भी वो नहीं था शो में, तो वो सब कुछ करता था, और वैसे भी वो नहीं एक्सट्रीमिस्ट आदमी है। मक्खी मैडम के चलते थोड़ा बहुत वो हो गया था।
ये गुटका और मक्खी है, और मक्खी भी नहीं है, मक्खी का ये है कि पता चल गया चालू हो रहे थे वो, उसको पता है कि कहाँ से ज़्यादा लोग जहाँ पे आए वहीं पे अपना बहाव कर लो, उस टाइप का सीन है मक्खी। और जब जनाब जो है, मैंने अंकित का व्लॉग देखा अभी, तो जनाब जब अंकित को माला पहनाने जाते हैं ना, जो जो नोटों वाली माला रहती है, अंकित के आंख में आंसू आ जाते हैं। खुद की माँ पहनाती तब रोना नहीं आता, नाना नानी पहनाते तब नहीं आता, लेकिन जनाब मैडम जब आते हैं तब उसकी आंख में से आंसू आ जाते और वो फूट फूट के रोने लगता है। अब इंसान की आंख में से तभी आंसू आता है किसी अपने किसी को देखकर जब सच में उससे जो है वो इमोशनली अटैच्ड हो, है ना। जब इमोशनली अटैच्ड हो और रिश्ता अच्छा हो तभी जो है आंसू आते हैं। मतलब शायद से अंकित के फादर एबसेंट है, मैं अगर अब जो शायद से वो वो सेपरेट है कि है ही नहीं, ये नहीं मुझे पता, लेकिन उनकी मॉम सिंदूर नहीं लगाते हैं और पूरी शादी में वो कहीं दिखे नहीं उनके फादर, मामा मामी नाना नानी चाचा चाची यही सारे लोग थे, उनके फादर एबसेंट थे। तो अभी अंकित ही बता सकता है क्या सीन है, लेकिन वो नहीं थे। और शायद से उसकी शादी थी और जनाब आ गए और उस वजह से भी जो है वो इमोशनल हो गया और रोने लगा था कंटिन्यूसली, तो वो सीन भी वही हो सकता है। लेकिन हाँ, ये जनाब जो है वो वो और मक्खी जितने भी उनके आसपास के लोग हैं, चाहे गरम कार्ड अंकल कोई भी है, देखो प्रॉब्लमेटिक ब्लॉगर है वो लोग, और कुछ कुछ चीज़ें उनकी बहुत प्रॉब्लमेटिक है, बट अगर बात की जाए उनके एम्प्लॉयज़ की तो अच्छी तरीके से वो ट्रीट करते हैं, अच्छा पे करते हैं, जिस वजह से अभी भी टिके हुए हैं। और कल मैं एक बात मेंशन करना भूल गई थी, जो कि मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं मेंशन करूँ। किसी की थोड़ी बहुत जो अच्छाइयाँ है वो बतानी चाहिए। मक्खी मैडम में एक आध बात अच्छी भी है, अगर सौ निन्यानवे बात बुरी है तो। तो संतोष भैया ना बीमार थे, आ, संतोष भैया को शायद से कुछ इशू है जिस वजह से वो काम पे नहीं आ रहे थे। तो मैडम को बोला उसने कि मैं मेरा ऐसा ऐसा है, तो मैडम ने अपने डॉक्टर के पास भेजा और फिर उन्होंने बोला कि एडमिट होना पड़ेगा। तो मक्खी मैडम गई थी, वो और गर्म कड़ा अंकल सारी मेडिसिन वगैरह कराया, पूरा खर्चा उन्होंने उठाया और बोला कि आप मत आना, सैलरी वो फिर भी भेजते थे। देखो ये होता है। और भालू अपी भालू चालू चुड़ैल, फ्रेंड्सू संतोष भैया बीमार है इसलिए नहीं पाएंगे, भैया जल्दी आ जाएंगे, बंदे जल्दी आएंगे। और शर्मिली तो पता नहीं कौन सी करोड़पति की नानी है, आकर तुरंत आ जाना जब ठीक हो जाना, मैडम बहुत मिस कर रही थी। अरे कौन सी मैडम भाई, एक मिनट के लिए, एक, एक महीने के लिए खाली गाड़ी चलाई थी। अपनी बेटी को और अपने आप को मैडम बनाने का बड़ा शौक है शर्मिली को, और ऐसा करती है जैसे खानदानी करोड़पति है, मतलब हद है। फ्रेंड्सू ऐसी बात नहीं है, हम करोड़पति हैं तो हमारे साथ साथ अम्मी भी करोड़पति हुई ना, क्यों ऐसी बात करते हो। हमने तो अपने इंस्टाग्राम पे भी जो है कूल देखने के लिए अम्मी का नाम लगाया था, भालू मंथरा, वही फिर पापा का नाम। तो फ्रेंड्सू जब गुटकू आ गया तो हमने गुटकू की जो है सरनेम में पापा का नाम लगा दिया, डब्बा खालिद इब्राहिम, क्योंकि गुटकू विदा हो गया है ना फ्रेंड्सू, तो जो है ससुराल का सरनेम लगता है ना। फ्रेंड्सू ये देखिए हमने ब्रेकफास्ट बनाए हैं गुटकू मान चाइल्ड के लिए। गुटकू ने बोला था उनको ओट्स खाने हैं तो करना पड़ता है फ्रेंड्सू, उन्हीं की चीज़ों से तो चीज़ें हुई है ना, जैसे भाई कहते हैं, तो फिर नई नई चीज़ें भी बनेगी अगर, तो ये सब तो खिलाना पिलाना पड़ता है फ्रेंड्सू, हम क्या ही बताएं।
अल्लाह चालू, बड़ी बेशरम हो गई हो भाई तुम। माँ के सामने ऐसी बातें कौन करता है कि चीज़ों से बना है, चीज़ों से ये है। आपका बेटा इंटरव्यू में बोलता है कि मेरी चीज़ों से ही मेरा बेटा बना है तो आपको तब तकलीफ़ नहीं होती। हमारे अगर गुटके के हमने थोड़ी बहुत तारीफ़ क्या कर दी कि ये एक डेढ़ साल में ही चीज़ों से बन गया सब कुछ तो आपको बड़ी तकलीफ़ हो जाती है। आपको काफ़ी सही कह दी, अब मंथरा हो। अल्लाह, शर्म नहीं आती अपनी माँ को ये सब बोलते हुए? तो आपने हमारे गुटकों के बारे में, हमारे बारे में क्यों बोला? हमें नहीं प्यारू लगता है। अब अब बताओ, मावा किंग हमसे आगे हो गए हमसे? अम्मी से आगे हो गए मावा किंग? मावा नहीं खाते वो हम मानते हैं, पहले खाते थे वो माणिक चंद गुटखा, अब नहीं खाते हैं। अब भाई एक इंसान जो है सुधरना चाह रहा है तो अम्मी आप बार बार याद दिला रही हो। झूठ मत बोलो, झूठ मत बोलो हमें। अब बेटी जो है वाशिंग मशीन में जब कपड़े निकाली थी तो उसका जो पॉकेट होता है ना, उसमें थी, बोलो जो केसरी। अब झूठ मत बोलो। अब पेटी पेटी बोली, ये क्या है क्या है, पूरा फैल गया था, लाल लाल हो गया पूरा। हम बोले कुछ नहीं, वापस दो दो घस के दो दो। अम्मी आप ये सारा काम भी पेटी खाला से कराती हो। कराएँगे, क्यों नहीं कराएँगे? आया यहाँ पर रहती खाती पीती है, दोनों बच्चों को हमने संभाला। आपने नहीं, वो तो भाई भाई ने संभाला था, हम सबको भाई ने संभाला था। भाई भाई ठीक है, लेकिन हमें अपना रुतबा झाड़ना रहता है, रुबाब झाड़ना रहता है कि हमने एहसान किया बहुत बड़ा। लेकिन अम्मी क्या हम पागल बना देते हैं, चार साल से हम लगातार उनके बच्चों को यूज़ करते आ रहे हैं, लेकिन हम दोनों माँ बेटी ऐसा दिखाते हैं जैसे हम उन पर बहुत बड़ा एहसान करते हैं ना अम्मी। फिर क्या, फिर क्या? अब देखो जब बोल रहे हैं सब लोग, हम सुन सुनते रहते हैं कि मायके वालों को बुलाती, मायके वालों को, मायके वाले से थोड़ा फ़ायदा भी तो मिलना चाहिए। बिल्कुल सही अम्मी, बिल्कुल सही। हम भी ना गुटके से ना बेबी इसकी क्या ज़रूरत थी, ऐसा कर करके खूब काम करवा लेते अम्मी। दुकान पे से आए, फिर जो है हम अपना पर्सनल काम भी करा लेते हैं, फिर उसके साथ झगड़ा भी कर लेते हैं, फिर उसको एहसास भी दिला देते हैं ऑफ कैमरा कि हम बहुत तुम पे एहसान कर रहे हैं इतना खर्चा कर करके। तो अम्मी हम भी उसका जीना हराम कर रखे। बिल्कुल बिल्कुल एहसान जताना चाहिए, तभी इनको अकल रहती है, तभी गुलामी करते हैं। पेटी खाला को जब मैं बोलती हूँ कि बम्बई में तो इतना भाड़ा, इतना राशन का खर्चा, कोई भी यहाँ पे एक वक्त का खाना ना दे किसी को, इसलिए पेटी खाला जो है उसको लगता है, ताकि पेटी खाला को लगता है कि जीजी जो है वो बहुत बड़ा एहसान करती है। अम्मी आप क्या ये बात बोल रहे हो? आपा आपा बोलो आपा। हाँ हाँ आपा, बड़ी आपा जो है बड़ा एहसान कर रही है, ऐसा लगता है पेटी खाला को तो उसको कंट्रोल में रखना चाहिए। तुम भी ना, ना, नान को पिज्जा को याद दिलाते रहो कि सब लोग तो कमेंट सेक्शन में ऐसा बोलते। अरे अम्मी आपको क्या लगता है ये सब आपको हमें बताना पड़ेगा? बिल्कुल भी नहीं अम्मी, हम हर वक्त जो है बोलते रहते हैं, ऑन कैमरा तो बोलते ही है ताकि ऑडियंस के मन में भी जाए कि देखो कितने खर्चीले बच्चे हैं, और ऑफ कैमरा तो हम और भी जो है चुटकियाँ लेते रहते हैं पिज्जा की। अब पिज्जा से याद आया, अब क्राविंग होती, हम जा रहे तीन घंटे के लिए, हम तुम जानते हैं, हम पता है तुम खाने पीने के बहुत शौकीन हो, तो क्राविंग वाविंग हो तो पिज्जा को छोड़ के जाएंगे। हम बोला है घर में बुला के, ए इधर रुकना, ऐसा बोल दिया हमने। हाँ हम ऐसे डराओ मत, फिर ना फिर वो डर जाएगी पेटी खाला देख, पेटी खाला तो हम डरते पेटी खाला से, पेटी खाला से हम डरेंगे?
अरे नहीं अम्मी, लेकिन फिर भी कभी गलती से हमने अगर क्लिप क्लिप डाल दी तो फिर लेने के देने पड़ जाएँगे अम्मी। बिल्कुल भी नहीं। तो हम बोला है पिज्जा रुकेगी, ठीक है। अम्मी, लेकिन हमें कहाँ क्राविंग होती है? हम कहाँ इतना खाते? नहीं मैं चुन्नी मुन्नी, अब पता नहीं तो, तो देखो तुम तुम तो इतनी बीमार हो, कहीं इमरजेंसी वगैरह आ जाए हाँ, ज़रूरत पड़ती बेटा। लेकिन अम्मी ये आप मत बोलो हमें क्राविंग हम नहीं खाते इतना अम्मी। बिल्कुल नहीं खाती मैं बेटी, इतना सा खाती मैं बेटी, एक रोटी के चार टुकड़े में से भी चार टुकड़े खाती मैं बेटी। वो अम्मी बहुत छोटू छोटू से खाते क्योंकि छोटू बच्चे हैं ना। बिल्कुल बेटा, अल्लाह माफ़ करे इतना झूठ बोलने के बाद। अम्मी क्या बोलती रहती हो धीरे धीरे से? हम बोल रहे हैं कि हम कितने नसीब वाले हैं, हम तुम्हारे जैसी बेटी मिली। हाँ ये तो है। अब बहू बहुत बुरी मिली अम्मी आपको, देखा अपनी माँ के साथ ही रहती है। दे, देखा नहीं आपने हमारे भाई को जो है अपने अपने में रख लिया है। अब बताओ माँ के को माँ वहाँ के पड़ी रहती है, बेटी माँ के घर पे पड़ी रहती है, ऐसा आपने कहीं देखा है? अपने सामने ही तो देखा है बेटा। हाँ अम्मी क्या बोलती हो धीरे हम बोले हमने नहीं देखा कहीं पे। तो क्या अम्मी हमने तो कहीं नहीं देखा। हाँ कि भाई जो है बेटी माँ के वहाँ पे पड़ी बस रहे, बताओ भला ये तो नया देखा। बिल्कुल बेटा, अब तुम्हें हम क्या बोले, हमें बेटी हो खुद खुद जो है घर जमाई लेके आ गई, खुद एक तो पैंतीस साल की होगी, कुछ काम की न काज की, दुश्मन अनाज की, ऊपर से एक और ले आई। प्राण मुझे भूख लगी है, मैं तारा खाना खाना है। आ कहाँ खाना में क्या बना है? तेरे बाप ने राशन भरा है, हम सानू भरवाता है। नहीं हमने भरवाया है, उसके शुगर मम्मी ने भरवाया है। नहीं सनी को कुछ मत बोलना। ते, तेरा ते, तेरा एक भवाड़ा अलग रहता है। अम्मी भवाड़ा क्या होता है? ये किस गुजरातन की आत्मा आ जाती है आपके अंदर? हिंदी में बोला करो। हम बोले नाटकबाजी, क्या नाटकबाजी होती है बार बार ही करके। अम्मी अम्मी एक बार रोना आ गया था तो गुटको अपनी मम्मी को बुला रहा था, हमने बोला नहीं अम्मा को मत बताना, तब से अम्मी हमारे अंदर खौफ बैठ गया तो हमें ऐसे ही रोना आता है। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, अच्छा चल हम जाते हैं, हम जाते हैं, हम भूख लगी बहुत तेज, हम सुबह से कुछ नहीं खाए, प्लेट भर भर के खा लेंगे पूरा, भाई भूख निकाल लेंगे, जितना शगुन देंगे उससे दुगना खा लेंगे। अम्मी हो सके तो थोड़ा बहुत हमारे लिए टिफिन ले आना, चार पांच डब्बों वाला, बड़े बड़े डब्बों वाला भर के ले आना। ठीक है बेटा हम बोलेंगे, अब ये पास में तो रहते हैं, बोल देंगे, बचेगा फिर भेज देंगे। हाँ ठीक है अम्मी, टाटू। बहुत बहुत दिमाग खराब करके रखा है। अगर हमें हमें गिफ्ट ना दिलाती, हमें सूट ना दिलाती, दो दिन ना रखते हम इसको, विदा कर देते। दिमाग खराब रख रखा है। एक वो एक वो है मोदा का छछुंदर और एक हमारी बेटी, भाई साहब अल्लाह तौबा। अच्छा मुझे भालू अपे की एक बात याद आई, आपको याद होगा तो ये लोग ना मोदा गए थे अभी, शर्मिली भालू सब ये पिज्ज़ा नान के हकीका में, तो पेटी खाला के वहाँ पे मैं कह, मैं नहीं कहती कि ये देखना कुछ टाइम बाद ये जो नई कढ़ाई ला रही है ना, ये इतना ज्ञान बांट रही थी, मैंने उसी वाली पॉडकास्ट में <laughs> बोला था कि सिर्फ आप पंद्रह बीस दिन रुक जाओ, इसकी कढ़ाई का जो है ये पूरा कोटिंग चला जाएगा। नॉन स्टिक जो ये ज्ञान दे रही थी ना कि भाई फ्रेंड्स या तो आपको जो है ये पीतल के बर्तन में बनाने चाहिए, या तो स्टील के बर्तन में, या तो लोहे की कढ़ाई में, क्योंकि ये जो कोटिंग जाता है ना उससे कैंसर होता है फ्रेंड्स। देखा खुद वही वाली कढ़ाई में जिसका पूरा कोटिंग चला गया है नीचे का, क्योंकि ना स्टील के बर्तन के घसते रहते हैं। या तो आप वो जो तार वाला रहता है ना, वो जो स्क्रबर डिश वॉशर क्या बोलते हैं उसको, जिससे डिश घसी जाती है, बर्तन घसे जाते हैं, उससे अगर आप घसोगे तो भी उसका चला जाता है कोटिंग। तो उसका जो है कोटिंग पूरा चला गया है, नॉन स्टिक वाला जो रहता है वो। भालू अपी खाला को ज्ञान दे रही थी कि ऐसा होता है वैसा होता है, क्योंकि भाई वही होता है ना कि भाई जो दुबला इंसान होता है उसको तंग करना बहुत ईजी रहता है, है ना। ताकतवर इंसान को कोई नहीं कर सकता, दुबले इंसान को कोई भी कैसे धक्का मार के चला जाएगा, कैसे ही परेशान कर लेगा, वो सह लेता है बेचारा, क्योंकि उसमें उतनी क्षमता नहीं है। तो पेटी खाला पे मस्ती करना, पेटी खाला की फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर बोलना, ये बहुत ईजी है इसके लिए। खुद के वहाँ पे सेम ही है। और वो जो सूट क्या क्या हुआ भाई, अभी भी थप्पे पड़े हैं। जो बोल रही है कि भालू भी तो बोल रही थी ना कि कल जो है गुटकू सारे सूट जो है वो पार्सल करवा देंगे। शादियों का सीजन आ गया भाई, ये बात है दो महीने पहले की, अभी भी वहीं के वहीं पड़े थे। अब तो उनकी शादियां भी हो गई होगी, हनीमून भी हो गया होगा शायद से, हनीमून पे चले गए होंगे सब, शादियां हो होकर। और बेचारे हनीमून अफोर्ड अगर कोई कर पाता तो सूट क्यों ही मंगाता, ये भी तो सोचने वाली बात है। तो शादियां तो हो गई होगी भालू, अब कब भेजोगी? हाँ, कि शर्मिली बेगम ने जो है उसमें से एक दो सिलवा भी लिए है। शर्मिली बेगम ना किसी के हाथ आने वाली, देखा कैसा सूट पहना था। हाँ, काला सूट पहनने का बड़ा दिल था उसका, एक तो शादी में काला कौन पहनता है भाई। तो शर्मिली बेगम का बड़ा दिल था, लेकिन भालू ने बोला नहीं अच्छा नहीं लग रहा है, एक तो भाई इसी की चलेगी, कौन क्या पहनेगा कौन क्या नहीं, बदलवा के मानी। फिर शर्मिली ने सफ़ेद पहन लिया और उसमें भी सिलाई निकलने सिलाई निकालनी पड़ रही है। अब सोचो वो सूट सिलवाए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ होगा, फिर भी सिलाई निकालनी पड़ रही है। सोफे पे अगर चढ़ के जो है सिंहासन पे बैठे रहोगे तो यही हाल होगा। और ये कोई अच्छी बात नहीं है, काम ना करवाना, दूसरों से करना। देखो पेटी खाला का कितना वजन घट गया, काम कर करके ही ना, घर का काम कर करके घट गया वजन। पेटी खाला ने जो है वो मैडम के लेबल का सूट पहना था, लेकिन उन पर खिल रहा था क्योंकि ज़्यादा उसके मोटापा नहीं है, चर्बी नहीं है। सुट्टो बेगम ने सूट पहना था, एक तो भाई साहब वो क्या है, एक तो सुट्टो बेगम को सूट के नीचे कुछ पहनना चाहिए पहली बात तो, इतना बुरा लगता है वो सूट के नीचे कुछ नहीं पहनते हैं, अंडर वो जो रहता है भाई पहन लिया करो। हाँ, कितना बुरा लगता है जब दुपट्टा कवर नहीं रहता, क्लियरली पता चल जाता है कि सुट्टो बेगम ने कुछ नहीं पहना है। हाँ, मक्खी मैडम की मम्मा देखो भाई कितनी बन ठन के रहती है, कहीं पे भी जाती है तो अच्छे तरीके से तरीके से जाती है, चमक दमक नहीं, तरीके से। पेटी खाला भी तरीके से जाती है। अब वो मैडम के लेबल का सूट था, एक सब लोग बोल रहे थे कि मैडम ने ये ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती नहीं चेपा भाई सूट, उनको भालू वरना कैसे ही दिलाती थी, अच्छा है ना, चलो उसका हम तो आ रहे हैं उनके सूट मक्खी मैडम के। पेटी खाला यूज़ करी तो अच्छी बात है, और उतना बुरा नहीं लग रहा था उस पर, ठीक है, ठीक ही था सूट, इतना बुरा नहीं लग रहा था, चाहे वो <laughs> कलेक्शन बाबा आदम के ज़माने का, पेटी खाला भी तो चालीस पचास साल की महिला है ना, तो चल जाता है। और वो सूट महंगे महंगे दिलाएंगे नहीं, उससे अच्छा कि मैडम ही दया कर रही तो अच्छी बात है भाई, पहन ले रही है। और मैडम जो है मक्खी मैडम अभी से नहीं, मक्खी मैडम कपड़ों के मामले में चाहे धारा लहर सब मक्खी मैडम वहीं पे भिजवा देती है, इन लोगों को देती है वो भिजवा देते हैं। तो मक्खी मैडम हमेशा सा सामान देती, मक्खी मैडम के बैग्स हो गए, मक्खी मैडम के पिल्लो वगैरह सब कुछ पेटी का अलग पड़ा है, तो मक्खी मैडम सारा सामान देती रहती है। अच्छा हाँ, एक तो मुझे समझ नहीं आता इन दोनों माँ बेटी का, बेटी प्रेग्नेंट है इसलिए कुछ काम नहीं करेगी, ऐसी कैसी प्रेगनेंसी जहाँ कुछ काम नहीं करना भाई। और माँ का फास्ट है तो माँ जो है भालू कहती है फ्रेंड्स आज अम्मी का फास्ट है तो आज अम्मी कुछ नहीं करेगी। वैसे भी अम्मी कहाँ कुछ करती है ना, तू भी निकम्मी, जितनी निकम्मी तू है उतनी अम्मी है। अपनी बहन को देखकर जो है अम्मी निकम्मी बन जाती है। दोनों माँ बेटी सेम टू सेम हो, कहा तुम माँ बेटी काम करती हो। और ऐसा शर्मा शर्मा के बोल रही थी भाभी जो है इतना बना देती है इतना बना देगी <laughs> करके। अरे बेशर्म हो, एक छोटे बच्चे की माँ है वो, तुम्हारा ही पोता है, हेल्प करा दो तो क्या हो जाएगा। लेकिन नहीं, शर्मा शर्मा के बोलना है कि इतना कुछ कर देती है क्योंकि तुम लोग हेल्प नहीं करते हो। और भाई ये कैसा फास्ट है कि तुम पूरे दिन सोते रहोगे और जो है कुछ काम नहीं करोगे। फास्ट इसलिए थोड़ी होता है कि तुम आराम करो तो थोड़ी पता भी चलता है, थोड़ा कष्ट लो, यही तो होता है। हाँ कि भाई यही तो है तुम्हारी आस्था कि तुम कितना भी, बहुत सारे लोग तो फास्ट रख के मजदूरी करने भी चले जाते हैं, तो यही तो आस्था है भाई इसलिए। और बॉडी को अगर यही बात है कि भाई वो पचेगा नहीं, कुछ भी नहीं होगा, तुम वापस से खा लोगे, क्या फ़ायदा ऐसा फास्ट का। और मेरी मम्मी का फास्ट है, वैसे आज आज भी फास्ट है मेरी मम्मी का आज। तो मैं अगर मम्मी को गलती से कह दूँ, मैं बहन या कोई भी, <laughs> हम बोलते ही नहीं पहली बात तो भाई आराम करना, क्योंकि वो फिर ताने मार मार के हमको यादें कर देती है। हाँ भाई शू करूँ बापा आटलू काम ये वो, जबकि काम नहीं रहता, सब कुछ है, बट उनको वही वही हमारी क्लास लगानी रहती है कि ताकि हम काम करें, ऐसा कि ऐसा निकम्मिया ना बने। दोपहर में देखो, सुबह तो सबके पापा वगैरह का जो रहते हैं वो आते हैं खाना बनाना बना देते हैं। दोपहर में वापस से खाना मेरे से मम्मी ज़बरदस्ती बनवाते हैं गरम, ताकि दादी का, मेरा और मम्मी का, तो कंपलसरी मुझे दोपहर में खाना बनाना है। उसके बाद मुझे क्लीन करना है, वो सब किचन क्लीन करना है, हमारे सारे बर्तन धोने हैं, ताकि मैं काम करूँ, मैं एक्टिव रहूँ। ऐसा कि ऐसा नहीं कि कुछ काम मत करो अगर तुम्हारे घर पे है करने वाले तो, नहीं, काम वाम करना चाहिए, खुद के लिए खाना खुद बनाओ, ऐसा मम्मी मेरे कहते हैं। और अगर बोल दो अगर गलती से कि भाई आ जाए तो फिर तो वो अपनी गाथा सुनाने लगते हैं कि अरे एक एक कुतरो ले ली तो हमारा माटे, एक आने हंबाड़ो आने हंबाड़ो, पता नहीं मेरे हिस्से क्यों ऐसे लोग आए सारे, हमारी ऐसी तैसी कर दे भाई, नहीं मत आराम करो, हम तो बोलते ही नहीं है, करते रहते वो अपना जो भी है, वो नहीं होता तो भी पता नहीं निकाल लेते हैं, और वो फिर वो जो ताना मारने का ढूंढते हैं बहाना। लेकिन बात ये वही वो यही बोलते हैं कि खुद का काम करना चाहिए खुद से, और दूसरा कि भाई आना चाहिए ताकि तुम जो है किसी और पे डिपेंडेंट ना रहो, क्योंकि चौबीस पच्चीस साल की हो गए हो तुम, तो खुद से खाना तो खुद के लिए बना ही सकते हो। और मासी जब आते हैं, देखो मासी मेरे आते हैं तो ऐसा नहीं कि भाई मासी काम करेंगे, मम्मी सिंहासन पे चढ़ेगी और हम भी बोलेंगे कि हमें तो बहुत पैम्पर करती है। भाई बचपन में बहुत किया, हर मासी करती है, ठीक है, बहन के बच्चों से किसको अटैचमेंट नहीं होती है, और बचपन में किया था, अब हम बच्चे नहीं रहे है ना, बचपन चला गया। अब मासी जो हमारे लिए बचपन में उन्होंने किया, अब हमारा टर्न है कि उनको बैठ के हम खिलाए, हाँ बना के खिलाए। यहाँ पे फ्रेंड्स हमें बहुत पंपर किया था। अरे भाई पंपर किया था, उम्र थी तेरी, ठीक है चलो जाने तो अब, अब उनकी उम्र हो गई है, उनके घुटने में दर्द रहता है, थोड़े इंसानियत तो दिखाओ। भजिए पकौड़े सब वो तल रहे हैं बेचारे नौकरानी के साथ, वो जो खाना बनाने वाली के साथ, तो पेटी खला खड़े खड़े, जबकि उनके घुटने दुखते हैं। सारा काम वो करती है, पिज्ज़ा भी जो है सारा कुछ जो है समेट रही थी जब पढ़ाई करने जा रही थी तब, तो कहती है फ्रेंड्स ये खुद से कर रही है, हम नहीं करवा रहे। जा तू तो खोटाड़ी खोटाड़ी में पेटनी। मतलब चार साल पिज्ज़ा को जो है लगातार काम करवाने के बाद, आधी आधी रात तक चाय बनवाने के बाद, वो जब वो बड़ा पाँव ये वो वो बेचारी के ना कोई सर्कल बनने दिया ना कुछ बनने दिया, और अब बोल रहे हैं कि हम काम नहीं करवाते फ्रेंड्स। अरे भाई तेरी अम्मी को तूने छुट्टी दे दी, और तेरी अम्मी, इसकी अम्मी तो राह देख के बैठी थी, हाँ बिल्कुल नहीं करेंगे, हाँ और तू तो प्रेग्नेंट हो गई है, हाँ दुनिया की अनोखी गर्भवती महिला, तो तू तो कुछ करेगी नहीं, और तेरी माँ को छुट्टी दे दी तो उसके पास चारा कौन सा बचता है, या तो उसकी माँ को करना पड़ेगा या तो इसको, तुम दोनों तो छुट्टी पे हो तो करेगी ना तेरे बिना बोले। एक तो ये समझ नहीं है हमने नहीं बोला, लेकिन होता है ना इंसान के अंदर, तेरे जैसे ढीठ नहीं है ना हर कोई कि बोले तो काम करो, ससुराल जाओ तो ऊपर चढ़ के रह जाओ एडिटिंग के बहाने। अब नहीं हो रहा है। अब देखो जब सास आई थी तब इसका कंटेंट बहुत इसके लिए था, मायने रखता था, तुरंत जो है दौड़ के चली आती थी अपनी माँ के घर पे, मौदा आ जाती तो तुरंत मासी के घर पे भाग के चली जाती है, क्योंकि बोलती है हमें कंटेंट बनाना रहता है, एडिटिंग करनी रहती है। अब देखो अब कैसा ब्रेक ले लिया, अब तो नहीं आ रहे तेरे ब्लॉग, ना ही तेरी एडिटिंग जो है बीच में आ रही है। हम्म ये सब इसके बहाने हैं जो माँ सिखाती है ना, इसकी माँ ने यही सिखाया, कभी नंदों से कुछ लेना देना नहीं, कभी ससुराल वालों से कुछ लेना देना नहीं, तो यही सिखाया है। अब बेटे बहू से इसलिए दूर हो गई जलनखोरी के मारे, क्योंकि बहू ने अपनी माँ को बुला लिया। बुलाएगा ना, कितना तुझे फ्री में खिलाएगी, पूरी जिंदगी थोड़ी पालेगी है। उसकी माँ ने पाल पोस के बड़ा किया, काबिल बनाए तो माँ को रखेगी ना, क्यों ना रखे भाई। और बहू से ज़्यादा तो बेटे से जलनखोरी होती है कि बेटा जो है मम्मी मम्मी बोलने लगा। <laughs> इसी लायक हो सुट्टो बेगम तुम। एक तो वो जो क्रिंज स्टैचू जो है वो नीला पीला बॉडी करके आ जाता है, वो है हार्ड वर्किंग बंदा, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि हमेशा जब बारिश है तूफान है वो लड़का वहीं पे खड़ा रहता है बैंड स्टैंड पे, मेहनत तो वो कर रहा है और पूरे अपने बॉडी को लपेटना वो भी ठीक है भाई, खड़े रहना कंटिन्यूसली वो भी एक आर्ट ही है, कलाई है और बहुत मेहनत लगती है। लेकिन ये हर हर कुछ दिन बाद यहाँ पे आ जाता है भालू बहन भालू बहन करते करते। यही है भाई फ़ायदे के साथ ही इनके रेस्टोरेंट में सब लोग आ जाते हैं और उसका भी काम बन जाता है, सब्सक्राइबर मिल जाते हैं, फॉलोवर। गुटका कहता है कि देखो मुझे पता है तुम्हारा क्या मकसद है और खूब तरक्की दा, मेहनत तो लगती है। हम्म, तेरे जैसे हर कोई लकी नहीं रहता ना कि शुगर मम्मी सब दिला देती है बैठे बिठाए, है ना। तुझे अच्छा भाई मिल गया था मंत्र गुटका, वो भाई मंत्र मुझे भी सिखा। फ्रेंड वो मंत्र कुछ भी नहीं है, सिर्फ इतना बोलना है मैं खुश हूँ, मेरा घर वाला खुश हो, तुम खुश हो, इज्जत दिलाई कि नहीं, इज्जत दिलाई ना। तो इनसिक्योर लड़की को पकड़ना है जब वो सक्सेसफुल हो जाए तब। हाँ माँ बाप ने जो इज्जत बनाई है उस इज्जत का रौब दिखाकर, क्योंकि हमने तो खुद ने कुछ कमाई नहीं <laughs> फ्रेंड। तो फिर उसके बाद जो है उसको हर दूसरे दिन गैस लाइट करना है कि तुम तो ऐसे थे, तुमसे कोई शादी नहीं कर रहा था गाँव का लड़का, हमने हाथ थामा, खुश हो, हम तो बहुत खुश है, मैं खुश हूँ, घर वाले खुश है, अम्मा तो बहुत तारीफ करती है तुम्हारी, यही मंत्रा है फ्रेंड। फिर देखो एकदम जो है घुघरा बन जाती है। अब मुझे लगे भूख, मैं जरा खाना खाने।
अच्छा ये भालू जो है वैसे कैमरा के सामने और है और वैसे और ही है। मूली के लिए ले लड़ रही थी सबके साथ, वो रिकॉर्ड नहीं किया अम्मी के साथ, है ना। हमें मूली क्यों नहीं दी, हमें सड़ी सड़ी सी मूली दी। अम्मी आप हमें पैम्पर नहीं कर रही हो, आप हमें सड़ी हुई मूली दे दे रही हो, आप हमारा ख्याल नहीं रख रही हो। सोचो एक पैंतीस साल की औरत जो है उसको पैम्पर करना पड़ रहा है। भाई सब्जियाँ वगैरह सब मिल जाता है, अगर तुझे इतना जो है मूली खाने का मन रहे ब्लिंकिट से मंगा ले, नीचे थोड़ा वॉक करके भी नहीं जाती। ये कैसी अनोखी प्रेगनेंसी है प्रभु, ऐसा तो मैंने कहीं नहीं देखा जहाँ पे इंसान खड़ा भी नहीं होता, ऐसे जो सील नहीं होती हो जो दरिया किनारे की, इस तरीके से पड़ी रहती है सोफे पे ऐसे चिपक के। सोचो खुद इतनी बड़ी है ढग्गी अपनी माँ को ताना मार रही है, वो तो सुट्टो तो खैर है ही इस लायक, वो पेटी खाला बेचारी जाती होगी, सुट्टो तो खैर क्या ही जाती होगी, लेकिन सुनाती है उसी बहाने पेटी खाला को, माँ को बोलकर, उसको तो डायरेक्ट सुना नहीं सकती है ना। तो हमारे मूली नहीं थी, हमें सड़ी गली दे दी, शायद से पेटी खाला ने पिज्जा नान को खिला दी, हमारे लिए अच्छी मूली रखा करो, हमें नहीं पसंद है। तो ये झगड़ा करती, दिखाया नहीं, लेकिन इस चालू औरत ने गुटके ने पोल खोल दे, प्राण बताओ मूली के लिए कौन लड़ता है। तो इसका यही आदत है बाकियों के साथ कंपैरिजन करना। अब बच्चा बता, शुक्र मानो कि हम मूली के लिए लड़ते हैं, बाकी लड़कियां जो है एलवी गुच्ची हीरे जवाहरात के लिए लड़ती है, क्योंकि उनके पति की औकात होती है उनको एलवी गुच्ची दिलाने की, हीरो का हार दिलाने की। और भाई क्यों ना करे, हाँ अपनी ज़िंदगी भाई है, पैसा तो क्यों ना उड़ाए, उनकी मर्जी, हर किसी का अलग अलग शौक रहते हैं भाई, जिसके शौक है उनको पूरे करने चाहिए, ज़िंदगी एक बार मिलती है। तेरे पति की औकात मूली दिलाने भर की है, तो तू मूली की जो है उससे एक्सपेक्टेशन रखती है, है ना। तेरी औकात है सैमसंग का जो है लेटेस्ट फ़ोन दिलाने की, आईफोन दिलाने की, तो तेरा पति जो है तुझसे उतनी उम्मीद रखता है। तुझे पति तो भाई तुझे पता है तेरे पति की मूली भर की वैल्यू है, मूली भर की औकात है। और जिनके पति, जिनके पार्टनर जो भी है एक्स वाई जेड, वो अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो वही क्यों ना दिलाए। अब तेरी तरह नहीं होता ना, जिनका पति एकदम लुक्खा होता है, कुछ नहीं दिलाता, उल्टा दिलाना पड़ता है, ऐसा हर किसी का हाल नहीं होता है, है ना। दिलाए तो क्या क्या ही है भाई, हर किसी की अलग अलग पसंद होती है, किसी को माउंटेन पसंद है, किसी को भाई जो है आ, समंदर पसंद है, तो उसी तरीके से किसी को भाई लग्जरियस आइटम पसंद है तो दिला देते हैं। एक ही तो ज़िंदगी है, ऐश करो मज़े से, ख्वाहिशें अपनी जो है पूरी करो, और क्या। तो भालू अप्पी को जो है वहाँ पे भी शेड करना। अब ये शेड भाभी जान को तो कहीं नहीं कर रही थी कि भाभी जान जो है हीरे की अंगूठी मंगाती रहती भाई से, एलवी का बैग वगैरह, गुच्ची का बैग, महंगी सी सैंडल, तो शायद से भालू अपी भाभी जान को टॉन्ट मार रही थी। लेकिन भाभी जान लड़की कहाँ है, वो तो औरत है। लेकिन फ्रेंड्सू हम अपने आप आपको बच्ची मानते हैं, आठ साल की बच्ची, तो उस हिसाब से हमारे लिए तो भा, भाभी जो है वो लड़की ही है फ्रेंड्सू, मानो या ना मानो फ्रेंड्सू, हम छोटू सी नन्नू सी मुन्नू सी घबराहट वाली गुड़िया है। पापी गुड़िया हो तुम, पापी गुड़िया। वो तो आपका भ्रम है, जैसी जिसकी सोच। अच्छा सुट्टो बेगम जो है हमारी सुट्टो बेगम, उनको पता नहीं था कि बालू का कैमरा शुरू है। अब बालू का कंटेंट, बालू ने ये कंटेंट बना दिया गधी ने।
अच्छी बात है कि बनाए, पहली बार एक अच्छा काम किया भालू ने। तो सुट्टो बेगम जो है उसका असली चेहरा दिख गया, उसका असली रंग दिख गया। जो बेचारा वो जो नान है ना, वो रिपीट करता है कपड़े, नान और पिज्ज़ा बहुत कपड़े रिपीट करता है। तो शेरवानी जो उसने रिसेप्शन में पहनी थी, और एक मात्र इंसान है जो कि रिपीट कर सकता है वापस से, क्योंकि बॉडी उसका सेम टू सेम है। बाकी तो ये लोग भाई <laughs> एक साल में मुझे नहीं लगता कि आता भी होगा इनको साइज़। तो नान ने रिपीट किए थे वो कपड़े, तो सुटारा ने बोला था कि किसी और को दे देना। अब नान उसके साथ मस्ती कर रहा था, ठीक है, बहुत माँ बनती है, आवा बनती है, और नान ने तो माँ से भी बड़ा दर्जा दिया है उसको, उसकी जो है ये जो बड़ी मम्मा लगती, मासी लगती, बड़ी मासी उसको। तो नान उसको बोल रहा था कि आवा आप ना अपने सारे सूट जो है शादी के वो किसी गरीब को दे देना। तो वो क्या बोलती पता है, हाँ हमने गरीब को दे दिया, तेरी माँ से पूछ, हमने दे दिया तेरी माँ को, यही तो सुनना चाहता था ना, तेरा जवाब हमने दे दिया, ठीक है। इतनी टॉक्सिक है भाई, इनके एक्सप्रेशन देखो यहाँ पे, ये देखो। मुझे तो ना तभी पता चल गया था जब ये लोग ना वेकेशन पे गए थे लोनावला, तो पिज्जा जो है ना इसका सुट्टो का फ़ोन यूज़ कर रही थी, तो ए, ए मेरा फ़ोन ला, मेरा फ़ोन ला। तो भालू ने वहाँ पे भी गलती से एडिट करना भूल गए, उसका कनिंगनेस दिख रहा था भाई। तो यहाँ पर भी नान का बेचारे का मुंह उतर गया था पूरा, ठीक है, कि भाई ये किस में जो है किसके मुंह लग गया मैं, हाँ हड़ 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 गई कुतरी, ऐसा सोच रहा था वो दिमाग में कि किसके मुंह लग गया मैं। तो भाई ऐसा जवाब कौन देता और कहता है कि मिल गया तुझे, तुझे जवाब मिल गया तुझे अपना। अब तब तक वो जो है अनअवेयर थी कि कैमरा ऑन है भालू का। फिर भालू ने जो है पलटा मार लिया, भालू ने बात पूरी बात में थोड़ा चीनी मिला दी भालू ने कि अम्मी हाँ खाला लेकर गई थी और बेचारी खाला ने सबको जो है रिश्तेदारों के सारे कपड़े बांट दिए। अब उसका चेहरा तो फिर भी उतरा हुआ था। फिर अब इसको पता चल गया, इस ढोंगी औरत को पता चल गया कि कैमरा ऑन है भालू का, तो बोले हाँ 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 सारे कपड़े बांट दिए, सारे कपड़े बांट दिए। तो जो वो लोग देख बोलते हैं मुझे कि अम्मी को छोड़ दो, देख रही है sitara बेगम की स्वीटनेस देख ली, हाँ दे रही ना, देख लेना आपने। मासी का मतलब होता है माँ जैसी। अरे वो जो खुद अपनी बहन की रिस्पेक्ट नहीं कर रही उसको जो है बोल रही है गरीब, और तेरी जो तुम्हारी जो बेटी बनी ना करोड़पति, उसी के बच्चों को दिखा दिखा कर बनी है, ठीक है। चार साल से वो एक्सप्लोर कर रहे हो, मैं हर बार बोलती हूँ लेकिन। और अब पता चला कि इसके ब्लॉग को एडिट होने में इतना टाइम क्यों लगता है, क्योंकि हर बार ये ऐसे लोग हैं, है ना, एकदम गुडी गुडी दिखाना है, एकदम बेस्ट बेस्ट दिखाना है। तो अब ये ऐसी असलियत दिख जाती है तो भालू को ट्रिम करना पड़ता है। अब कुछ कंटेंट नहीं है तो भालू ये ट्रिम करना भूल गई, तो दिख गया। तो ये तो खाली ऑन कैमरा है, ऑफ कैमरा ये कितनी ज़्यादा वो होगी दोनों माँ बेटी का नहीं, तो ऑन कैमरा दिख गया गलती से। और फिर कैसे एक्ट, देख, मैं हमेशा बोलता ना, एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस है ये, dipika को टक्कर देने वाली एक्ट्रेस है ये जो शर्मिली है। तुरंत कैसा देखो यू टर्न ले लिया पूरा, हाँ हाँ वहाँ पे दे दिए, वहाँ पे दे दिया, और तब बोल रही है मिल गया तुम्हें अपना जवाब, मिल गया ना। ओ भाई तुमको अच्छी नहीं लग रही हो कोई, तुम सेवेज नहीं दिख रही हो जो अपने जो है सोलह साल के अब अपने जो है भांजे को ये मुंह तोड़ जवाब देकर कि तुम्हारी माँ गरीब है, शर्म आनी चाहिए। तुम भी वही गरीबी थी, ठीक है, और वो तुम्हारे भरोसे नहीं आया है, वो उसका गार्जियन जनाब है, और तुमने नहीं पाला, जनाब ने जो है सारा खर्चा करा, वो सब करा, तब जाके वो यहाँ पे आए थे, तुम्हारे भरोसे नहीं आए थे। और तुम्हारी बेटी ने तुमने तो खूब निचोड़ लिया उसको भाई, जितना निचोड़ना था उसको। कंटेंट बने बेचारे, अपनी पढ़ाई लिखाई को साइड में करके दरकिनार रख के है। अभी भी जब वो शादी में गई ना, एक बार भी पिज्ज़ा से पूछना ज़रूरी नहीं, समझा? गुटका ने बोला, अरे तुम नहीं आ रहे हो? तो ऐसे बात बदल दी, अरे भाभी भी जा रही है, भाभी भी जा रही है। अरे तू प्रेग्नेंट है, लेकिन पिज्ज़ा को क्यों रखा हुआ है भाई? ऐसी कोई इमरजेंसी आन पड़ी है कि तुम्हें बॉटल चढ़ रही है, ड्रिप चढ़ रही है, कि ऐसा क्या सीन है कि तुम कोई इमरजेंसी पेशेंट हो कि पीड़ा पान हो कि कभी भी तुम खर सकती हो? ऐसा तो कुछ है नहीं। तो पिज्ज़ा की क्या ज़रूरत है भाई? हर जगह पे इसको कंपनी चाहिए। खुद नहीं जा पाती तो पिज्ज़ा को भी नहीं जाने की, खुद खुद के दोस्त नहीं है तो पिज्ज़ा के भी नहीं बनेगी। भाई कितनी बड़ी वुमेन चाइल्ड औरत है तू। अब देखा आ, आ, अगले व्लॉग में ना पिज्ज़ा से बुलवा लेगी। फ्रेंड्स पिज्ज़ा जो है वो सुबह सुबह उसका डाइट चल रहा है। वैसे पिज्ज़ा सब ठूसेगी लेकिन उस दिन डाइट। फ्रेंड्स वो थक गई थी ट्यूशन से आकर कोचिंग से आकर इसलिए नहीं गई। फ्रेंड्स है ना पिज्ज़ा है ना पिज्ज़ा। अब पिज्ज़ा को तो जो है इसने पट्टी पड़ा दी है तो पिज्ज़ा तो बोलेगी हाँ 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 सालों पे मैं नहीं जाना चाहती थी। हद है भाई साहब अजीब ही औरत है। और सोचो जिस नान को उसने नीचे दिखाया था ये बोलकर कि तुम्हारी माँ गरीब है ये वो वो उसी नान ने जो है इतनी भारी भरकम औरत भाई हाथ बेचारे का सही सलामत हो भारी भरकम औरत को लेकर वो स्टेज पे चढ़ रहा था है ना? चढ़ नहीं पाती है क्योंकि पेंगुइन वर्क करते करते इतना भारी भरकम हो गई। <laughs> स्मार्ट वॉच हमेशा हाथ में रहती है कहीं पे भी जाए बताओ चूड़ियाँ नहीं है स्मार्ट वॉच पहनी है। लेकिन मजाल है वो जो है चालीस हज़ार की स्मार्ट वॉच का एक रुपया भी वसूल करके वॉक करे तो। वॉक तो बिल्कुल बंद है। अब इसके बेटे ने भी गिव अप कर दिया कि भाई इनको पड़ी ही नहीं है। वो तभी भी बोल रहा था कि मुझे पता है आप नहीं करोगे लेकिन फिर भी मेरा ड्यूटी है भाई कि आप करो। तो पड़ी ही नहीं है चाहे कुछ भी कर ले उसको वो बहुत आलसी औरत है। खाना ठूसना सोफे पे बैठना यही काम है पूरा। और भाई पिज़्ज़ा की तो करियर के पिज़्ज़े लग गए हैं क्योंकि गुटका ना साढ़े बारह बजे आता है तब वो वुमेन चाइल्ड को कंपनी देकर बैठी हुई रहती है। गुटका बोलता है आ गया मैं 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 यहाँ पे था बहुत बिजी था प्राण मैं अभी आ गया हूँ। अरे भाई बहुत बड़ा उपकार किया तू भाई मत आया कर। गुटका भाई तुम मत आया कर और दांत साफ करके आया कर अगर आया कर। चलिए जी अभी के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में। अपना ध्यान रखिएगा बाय बाय।